नमस्कार साथियों, आज की इस वीडियो क्लास में हम लोग राष्ट्रीय महिला आयोग के बारे में बात करेंगे। National commission for women की बात हो रही है। इसे आप लोग शॉर्ट में NCW के नाम से भी जानते हैं। और आप लोगों से हमेशा कह रहा हूं कि आप जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आप लोग सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हैं, स्टेट PCS की तैयारी कर रहे हैं, या फिर आप लोग वनडे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आप लोग कम से कम चार से पाँच साल पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखिए। इस तरह के राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय संगठनों से आपके एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, हर साल पूछे जाते हैं। तो उन्हीं महत्वपूर्ण संगठनों को हम लोग कवर कर रहे हैं और महत्वपूर्ण संगठनों के नाम से जो आपकी प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है उसी में आपको सभी संगठन मिल जाएंगे। क्या मिल जाएंगे? संगठन मिल जाएंगे। और सबसे पहले तो याद रखिए इसका हेडक्वार्टर कहाँ? नई दिल्ली में देखने को मिलेगा। और अधिकतर संगठनों के हेडक्वार्टर आप देखते हैं नई दिल्ली में ही आप लोगों को देखने को मिलते हैं। भारत में महिलाओं की स्थिति पर गठित समिति ने लगभग पांच दशकों तक पहले शिकायतों के निवारण की सुविधा एवं महिलाओं के सामाजिक आर्थिक विकास में तीव्रता लाने हेतु निगरानी कार्यों को पूरा करने के लिए राष्ट्रीय महिला आयोग की स्थापना की सिफारिश की थी। और आप देखते होंगे कई लोग कहते हैं कि अब भाई राष्ट्रीय पुरुष आयोग भी होना चाहिए। महिलाओं के लिए राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य योजना 1988 से सन 2000 सहित अन्य सभी समितियों और आयोगों ने महिलाओं के लिए एक शीर्ष निकाय के गठन की सिफारिश की थी। और आप देखिए राष्ट्रीय महिला आयोग अधिनियम 1990, ये जरूर याद रखिएगा। राष्ट्रीय महिला आयोग अधिनियम 1990 के तहत राष्ट्रीय महिला आयोग की स्थापना जनवरी उन्नीस सौ बानवे में एक वैधानिक निकाय के रूप में की गई थी। आयोग का गठन 31 जनवरी उन्नीस सौ बानवे को जयंती पटनायक की अध्यक्षता में किया गया था। और आयोग में एक अध्यक्ष, एक सदस्य सचिव और पांच अन्य सदस्य होते हैं। ये जरूर याद रखना है, एक तो अध्यक्ष होता है, एक सदस्य सचिव होता है और पांच अन्य सदस्य होते हैं, टोटल सात लोग होते हैं। NCW के अध्यक्ष को केंद्र सरकार द्वारा नामित किया जाता है। किसके द्वारा? केंद्र सरकार के द्वारा नियुक्त किया जाता है। और अभी वर्तमान में कौन है? रेखा शर्मा है। कौन है? रेखा शर्मा है। पहली कौन थी? जयंती पटनायक थी। ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। वो उन्नीस सौ बानवे से उन्नीस सौ पंचानवे तक रही हैं। और इनके जनादेश और कार्यों की अगर हम लोग बात करें तो इसका प्राथमिक उद्देश्य उपयुक्त नीति निर्माण और विधायी उपायों के माध्यम से महिलाओं को उनके उचित अधिकारों को सुरक्षित करने में सक्षम बनाना, जीवन के सभी क्षेत्रों में समानता और समान भागीदारी हासिल करने में सक्षम बनाने की दिशा में प्रयास करना इस आयोग का उद्देश्य है। और इसके कार्यों में देखें तो महिलाओं के लिए संवैधानिक और कानूनी सुरक्षा उपायों की समीक्षा करना, उपचारात्मक विधायी उपायों की सिफारिश करना, और आप देखेंगे कि शिकायतों के निवारण को सुगम बनाना, महिलाओं को प्रभावित करने वाले सभी नीतिगत मामलों पर सरकार को सुझाव सलाह देना। और इसने बड़ी संख्या में शिकायतें प्राप्त की हैं और त्वरित न्याय प्रणाली करने के लिए कई मामलों में स्वतः संज्ञान भी लिया है। और इसने बाल विवाह प्रायोजित कानूनी जागरूकता कार्यक्रमों, पारिवारिक महिला लोक अदालतों के मुद्दों मुद्दे को उठाया और कानून की कानूनों की समीक्षा भी की है। जैसे आप देखिए दहेज निषेध अधिनियम 1961 हो गया, गर्भधारण पूर्ण प्रसव पूर्व निदान और तकनीक अधिनियम उन्नीस सौ चौवन हो गया, भारतीय दंड संहिता 1860 हो गई। और महिलाओं के लिए आप देखते हैं कि वैसे भी संविधान में कुछ प्रावधान है सुरक्षा के, तो मौलिक अधिकार यह सभी भारतीयों को समानता का अधिकार अनुच्छेद 14 लिंग के आधार पर राज्यों द्वारा किसी भी प्रकार के भेदभाव से स्वतंत्रता, अनुच्छेद 15 एक और महिलाओं के पक्ष में राज्य द्वारा किए जाने वाले विशेष प्रावधान अनुच्छेद 15 3 में गारंटी देता है। मौलिक कर्तव्यों में देखें तो आप देखेंगे कि अनुच्छेद इक्यावन ए के तहत महिलाओं को की गरिमा को ध्यान में रखते हुए उनसे संबंधित अपमानजनक प्रथाओं को प्रतिबंधित भी किया गया है। और आप देखेंगे कि उन्नीस सौ सैंतालीस के पहले आप देखिए हमारे पास आज़ादी नहीं थी, उस समय आप देखिए महिलाओं के साथ कितना भेदभाव रहा, और आज़ादी के बाद भी आप देखिए आज भी सब कुछ होने के बाद भी स्वतंत्र सरकार है, न्याय व्यवस्था है, फिर भी महिलाओं के साथ कितना भेदभाव होता रहता है। तो उन्हीं को ध्यान में रखते हुए एक तरह से एक काम करता है, इस संगठन की स्थापना की गई है। तो इतना मुझे लगता है जानकारी याद रखिएगा, अगर क्वेश्चंस पूछा जाएगा तो आसानी से आप लोग इसका आंसर जरूर दे पाएंगे। क्या कर पाएंगे? आंसर दे पाएंगे। और भारत सरकार का एक वैधानिक निकाय है, याद रखिएगा ये जरूर, नई दिल्ली में हेडक्वार्टर है। और।